हाय गाइस, सत श्री अकाल, नमस्ते, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा फेशियल लेकर आई हूँ ना जो धूप में टैन हुई स्किन को भी एकदम ब्राइट एंड फेयर बना देगा। ये ऐसा फेशियल है जो रिंकल फ्री बनाएगा आपकी स्किन को, स्पॉटलेस बनाएगा आपके फेस को, एकदम शाइनिंग ग्लोइंग स्किन बना देगा। मेरे कहने पर एक बार ये फेशियल ट्राई करके देखिए बस।
तो देखिए जी, सबसे पहले तो मैंने अपने बालों को कवर कर लिया है कपड़े से और ये लिया है जी हमारी मैजिकल चीज़ कॉफ़ी। सिर्फ टू रुपीज़ का सैशे आता है कॉफ़ी का, वो भी मैंने आधा लिया है इसमें। तो ये दूसरी चीज़ है जी हमारी दूध। दूध जो हमारे घर पर पड़ा रहता है, कोई भी कोई कच्चा पक्का दूध नहीं देखना, बस जो है इसमें डाल दीजिए। और ये हम कर रहे हैं स्टेप नंबर वन, क्लेंजिंग। क्लेंजिंग मतलब फेस को हम सबसे पहले क्लीन करेंगे। और क्लीन करने का मतलब ये है कि हम फेस को फेशियल के लिए तैयार कर लेंगे, एकदम रेडी कर लेंगे, फेस को पूरा क्लीन करेंगे। और ये देखिए मैंने लिक्विड बना लिया है और ये लिक्विड अभी मैं फेस पर अप्लाई कर कर उसको सर्कुलर मोशन में गोल गोल ये ऐसे घुमाते हुए अच्छी तरह से मैं फाइव मिनट तक इसकी मसाज करूँगी। अगर मुझे आपको ये थोड़ा ड्राई लग रहा है, मतलब सूख जाता है अगर, तो थोड़ा थोड़ा और लगाते हुए इसको गीला कर कर अच्छी तरह से मसाज कर लिए कर लीजिए फाइव मिनट तक। तो देखिए मसाज मैंने इधर कर ली है और इसके बाद मैं अभी फेस को वॉश कर लूँगी। तो चलिए देखिए मैंने फेस को वॉश कर लिया है और एक ही बार देखिए सिर्फ हमने एक स्टेप किया है और फेस पर अभी से ग्लो आ गया है। बहुत ही मज़ा आ रहा है। जो कॉफ़ी की स्मेल होती है ना, उससे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए स्टेप नंबर टू है हमारा स्टीमिंग। स्टीमिंग देखिए मैंने ये गर्म पानी में टॉवल को, ये नैपकिन को डालकर निचोड़कर मैं उससे स्टीम ले रही हूँ। आप चाहो तो गर्म पतीला पानी का वगैरह ऐसे कर कर भी स्टीम ले सकते हैं, स्टीमर से भी ले सकते हैं। तो अब भी है जी हमारा step number three. Step number three है जी हमारा स्क्रबिंग। स्क्रबिंग जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो हमारा स्टीम करने से देखिए हमारे जो फेस पर पोर्स होते हैं ना, वो अभी खुल गए हैं। तो खुले हुए पोर्स को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और क्लीन कैसे करेंगे हम, ये स्क्रबिंग से। और स्क्रबिंग के लिए मैंने लिया है मेरा फेवरेट स्क्रब, चावल का स्क्रब जी, जो मैं घर पर बनाती हूँ। चावल को पीसकर स्क्रब मैं हमेशा घर पर बनाकर रखती हूँ। उसमें मैंने थोड़ा सा हनी डाल दिया था और थोड़ा मैंने उसमें दूध डाल दिया था और इसको अभी मैं देखिए लगा रही हूँ। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम नहीं करेंगे तो ये जो हमारे पोर्स खुले हैं ना फेस के, ओपन पोर्स जो हो गए हैं हमारे, इनके अंदर जो गंदगी रहती है वो ऐसे ही पड़ी रह जाएगी और वो ही गंदगी हमारे फेस पर ब्लैक हेड्स बनकर दिखेगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा गंदे दिखते हैं। और अगर हम स्क्रबिंग नहीं करते ये प्रॉब्लम तभी आती है ब्लैक हेड्स की।
तो देखिए मैंने अभी स्क्रब लगा लिया है और गोल गोल घुमाते हुए एकदम हल्के हाथों से स्क्रब कर लिया है और उसके बाद मैंने फेस को वॉश कर लिया है। ये हो गया जी हमारा थर्ड स्टेप कंप्लीट। अब भी आ गए हम स्टेप नंबर फोर पर, जो है फाइनल स्टेप हमारा पैक, coffeepack. और उसके लिए मैंने लिया है दही। दही थोड़ा घट दही लिया है मैंने, गाढ़ा दही लिया है। उसके अंदर मैंने बचा हुआ जो कॉफ़ी का शैशे था वो डाल दिया है। इसके बाद मैं अभी फेस पर अप्लाई करूँगी और उसको 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दूँगी सुखाने के लिए। और उसके बाद मैं फेस को वॉश कर लूँगी और अच्छा सा हम उसके ऊपर मॉइस्चराइज़र लगा लेंगे। तो देखिए अगर आपको मेरा ये फेशियल करने का तरीका अच्छा लगे ना तो प्लीज़ एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस किया कीजिए, उससे मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचेगा। तो देखिए बचा हुआ पैक मैं अभी हाथों पर अप्लाई कर रही हूँ, मैं बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करती।
तो देखिए जी पैक हमारा सूख चुका है। अभी मैं इसको गीले नैपकिन से जितना हो सकता है निकाल दूंगी। उसके बाद मैं इसको नॉर्मल वाटर से वॉश कर दूंगी और वॉश करने के बाद हमारी स्किन इतनी अच्छी हो जाती है, इतनी शाइनी हो जाती है, सॉफ्ट हो जाती है, एकदम बच्चों के जैसी हो जाती है स्किन। टच करने में मज़ा ही आ जाता है स्किन को। तो मेरे कहने पर आप ये फेशियल एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा इसके रिजल्ट्स। और ये एक महीने में हम दो बार कर सकते हैं ये फेशियल, कोई भी कर सकता है जिनकी स्किन है जो धूप में टैन हो गई है, बॉय गर्ल जेंट्स लेडीज़ कोई भी कर सकता है ये फेशियल। तो चलिए गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.